अगर आप यूट्यूब पे वीडियो देखते हैं तो आपने नोटिस किया होगा कि कुछ वीडियो ऐसे होते हैं जिसमें अगर आपको एक पर्टिकुलर पॉइंट तक पहुंचना है तो आपको जो उसका वीडियो का प्रोग्रेस बारे उसे स्क्रॉल करके होना पर अगर आप यूट्यूब पे कोई वीडियो देख रहे हैं और उसमें आप एक पर्टिकुलर सेक्शन के अंदर इजी पूंच सकते हैं तो इसका मतलब है कि उस वीडियो के अंदर यूट्यूब वीडियो चेप्टर्स का यूज किया लिए है अब आप बोलें किते हैं ये टाइम स्टेप तो काफी पर देखा ही होगा वीडियो डिस्क्रिप्टिशन के अंदर रहे ताकि यूजर को पता चले कि मुझे ये दो मिनिट पे ये कंटेंट है चार मिनिट पे ये छे मिनिट पे ये तो यूजर होना पर सीधा स्क्रोल करके पहुंच सके बट ये पर्टिक्लर है तो इस तरह से आप विडियो चेप्टर अपने विडियो के अंदर क्रेट कर सकते हैं इससे बेनिफिट यह होगा कि अगर आपका वीडियो लंबा है और यूजर को पर्टिकॉलर इंफ्रमिशन चाहिए तो उसे पूरा वीडियो देखने की जरूरत नह मेनुली स्क्रोल करके चेक करने की जबूरत नहीं है उसका जो इंफोर्मिशन चाहिए वह एजी ली एक बटन पे क्लिक करके वहाँ पहुंच सकता है तो इससे आपका विदिन वीडियो का नविकेशन जो है वो इंपरूब हो जाता है तो यह वीडियो चेप्टर्स का बेनिफिट क्या है नमबर वन जो आपने उल्रेटी डिसकस किया कि आपका विदिन वीडियो का जो नविकेशन वो इंपरूब हो जाता है इसके करना आप यूजर को एक अच्छा एक्स्पिरियंस दें पाते है दूसरा, अगर आप एक वीडियो ज़्यादा बनना रहे है तो आपके लिए बहुत ज्यादा है उलपुल हो सकता है क्योंकि आपके यूजर्स यूटुब के अंदर या गूगल के अंदर जो सथित्व करते हैं वो करते हैं आपका विडियो अपियर होता है तो obvious है कि आपके वीडियो के अंदर काफी सारा content होगा उसमें से particular click ही उसे useful है तो उसे पूरा वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है और एक featured snippet के अंदर आपका chapter automatically mark हो जाता है अगर आपने उसे को एक manually chapter mark करके रखा है तो वहाँ पे search results के अंदर आप prominently appear हो सकते हैं ओके तो वीडियो chapters के benefit की समझ में आगे तो इसका use कैसे किया है तो जब भी आप अपना नया video publish कर रहे है तो जो description है उसके अंदर आपको एक time stamp का format follow करना होगा तो अगर आपका वीडियो एक गंटे से कम समय का है तो आपको use करना है mm colon SS and उसके बाद आप chapter का label दे दीजे यादि के minute and seconds का format आप use करेंगे बट अगर आपका वीडियो एक गंटे से ज्यादा लंबा है तो आप HHMMSS यादि के आर, minute और second का combination यूज़ करके उसके साथ chapter का label यूज़ करेंगे जब आप अपने नए वीडियो के अंदर chapters add करना चाहते हैं तो आपको तीन चीजे दियांगे रखनी होगी number one, जो आपका time step with label है वो 0 colon 00 से ही start पहना चाहिए अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो बागी के जो time step आपने दिये हुए उसके chapters create नहीं होगे number two, you need minimum three chapters अगर आपके पास कोई ऐसा वीडियो है जिसे में तीन chapters नहीं हो रहें तो वो काम नहीं करेगा number three, कोई भी chapter है वो 10 seconds से कम समीका नहीं होना चाहिए अगर आप ये तीन चीज़ों को follow करेंगे तो आपके वीडियो के अंदर chapters create हो जाएंगे अब हो सकता है कि आपको एक ये question होगा कि ये नए है जब वीडियो पॉब्लिश कर रहे है तब ठीक है बट क्या हमने कोई वीडियो पॉब्लिश किया हुआ है उसमें हम chapters create कर सकते हैं Yes, absolutely you can do it इसके लिए अगरिन आपको आपका description एडिट करना होगा है तो चलिए इसके लिए एक practical example लेके ही देखते हैं तो मेरी चैनल पर ये वाला वीडियो है जिसमें अभी फिला कोई सी भी तरह का chapter नहीं है इसलिए आप वीडियो प्रोग्रेस वार में देख सकते हैं एक simple सा line आ रहा है इसमें मुझे अगर chapters add करने हैं तो मुझे सबसे पहले इसका description एडिट करना होगा तो मैं यहां से edit में जाओंगा और यहां पर मैं एक particular location के उपर वो आप top में भी लिख सकते हैं, bottom में भी लिख सकते हैं कहीं पर भी आप डाल देजें बट वो time step with content label होना चाहिए तो यहां पर मैं सबसे पहले डाल रहा हूं 0.00 introduction अब मैं दूसरा और तीसरा chapter है वो एक particular seconds को select करके वहां से उसका heading इस तरह से यहां पर edit कर रहा हूं और add कर रहा हूं और इसके बाद जब मुझे लगता है कि मेरा editing हो गया मेरे 3 chapters minimum जो requirement थी वो हो गया और 10 seconds से length में ज्यादा है तो मैं इसे save कर दूँगा तो अब जब आप इस वीडियो को देखेंगे तो जो वीडियो progress बार है वो multiple parts के अंदर convert हो गया है और उसके उपर mouse over करके भी आप देख सकते कि इस particular section के अंदर क्या है और अगर आप वीडियो का detail चेक करते हैं तो वहां पे इस तरह से आपको वीडियो के chapters देखना को मिलेंगे और view all करते हैं तो इंडियो chapters यहां पे इस तरह से mobile के उपर appear होते हैं और अगर आपको किसी particular section के अंदर जाना है तो उसे click किजिए और वीडियो से सिरह start हो जाए तो देखा आप अपने वीडियो का navigation किस तरह से improve कर सकते और यह कितना easy है किस तरह के और भी interesting information about instagram marketing and social media marketing इस playlist के अंदर already included तो इसे देखना हमत बुलिए और आपके जो भी पुराने वीडियो से उसमें जहां पे आपको suitable लगता है वहां पे chapters 8 कर देजियों और नयमें तो जरूर कीजियों Good luck